हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं STEAM OS के बारे में। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई ये STEAM OS है क्या और क्यों इसे Gaming OS बोला जा रहा है। सबसे पहले बात करते हैं कि स्टीम क्या है। स्टीम आपको पता ही है कि एक वेबसाइट है जहां से हम कोई भी गेम बाय कर सकते हैं लीगल तरीके से, और वहां पर हमें काफ़ी अच्छे अच्छे गेम्स और काफ़ी बढ़िया गेम्स देखने को मिल जाते हैं काफ़ी सही प्राइस में। तो ये जो कंपनी है ना गाइस, इनने यह सोचा कि भाई इतने लोग हमारे यहाँ से गेम खरीदते हैं तो क्यों ना हम भी एक अपने लिए एक डिवाइस लॉन्च करें जो कि बिल्कुल निंटेंडो स्विच जैसा है और इसके अंदर आप पीसी गेम्स प्ले कर सकते हो। अब ये जो डिवाइस था ना, जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, उसका नाम था steam deck. ये काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है यूएस और यूरोप में, हमारे इंडिया में ये नहीं आया था, बट गाइस बाहर ये काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है। अब इसके अंदर जो ओएस हमें देखने को मिलता है वो है गाइस STEAM OS, और STEAM OS गाइस इसलिए गेमिंग के लिए अच्छा है क्योंकि इसको काफ़ी बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज़ करा गया है। क्यों करा गया है वो उसके लिए भी काफ़ी लॉजिक सा आंसर है, क्योंकि जो आप ये डिवाइस देख पा रहे हो ना steam deck गाइस, ये ना पीसी के गेम खिलाता है। अब पीसी के गेम खिलाने के लिए गाइस अच्छा प्रोसेसर चाहिए रहता है, अच्छा जीपीयू चाहिए रहता है, पर ये जो डिवाइस है इसके अंदर अच्छा सीपीयू और अच्छा जीपीयू तो लग नहीं सकता है क्योंकि इसको काफ़ी कॉम्पैक्ट बनाया गया है। तो गाइस क्या करा गया है कि जो ये ओएस है ना STEAM OS, इसको काफ़ी बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज़ करा गया है। इसलिए गाइस बोला जा रहा है कि अगर ये ओएस हमारे पीसी में चल जाता है तो हमें जो गेमिंग मिलेगी वो Windows से कहीं ज़्यादा अच्छी मिलेगी। इसलिए गाइस ये काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है और इसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं और ये भी बात करेंगे कि भाई इसको कैसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, एंड गाइस सबसे मेन क्या ये हमें Windows से बढ़िया गेमिंग प्रोवाइड करेगा या नहीं, उसके ऊपर भी बात होगी आज। सबसे पहले ये बात करते हैं कि STEAM OS के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो देखो यार, STEAM OS बिल्कुल मैंने आपको बताया है, उसके अंदर आपको सिर्फ गेम्स ही देखने को मिलेंगे। तो अगर आप गेमिंग के लिए अपने पीसी को यूज़ करते हो then you can install Steam OS, आप STEAM OS को इंस्टॉल कर सकते हो। पर अगर आप अपने पीसी को कोडिंग के लिए यूज़ कर रहे हो या फिर आप थोड़े बहुत डाटा प्रोसेसिंग करते हो, एम एस एक्सेल चलाते हो या फिर कुछ और काम भी करते हो, वीडियोज़ देखते हो, तो फिर गाइस वो आप STEAM OS के अंदर नहीं कर पाओगे। Steam OS only for gaming, आप सिर्फ STEAM OS के अंदर गेमिंग ही कर सकते हो। अगर STEAM OS की मैं आपको यूआई दिखाऊँ तो गाइस ये बिल्कुल स्टीम जैसी है। अगर आपने स्टीम की वेबसाइट कभी चलाई हो ना, वैसी पूरी यूआई है। यहाँ पर आप गेम खरीद सकते हो, बाय कर सकते हो, गेम को डाउनलोड कर सकते हो और गेम को प्ले कर सकते हो। बस यही काम होते हैं यहाँ पर, बाकी दूसरे सॉफ्टवेयर यहाँ पर चलते नहीं है। इसलिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप Windows से डायरेक्टली इसको कंपेयर कर रहे हो तो Windows के अंदर हम बहुत सारे काम कर सकते हैं। उधर हम कोडिंग कर सकते हैं, हम कुछ लिख सकते हैं, हम वहाँ पर नेट पर विजिट कर सकते हैं, ब्राउजर चला सकते हैं। पर STEAM OS सिर्फ ओनली गेमिंग के लिए, तो ये आपको बात ध्यान रखनी पड़ेगी अगर आप इसको इंस्टॉल करने का सोच रहे हो तो। अब बात ये आती है कि भाई कितनी अच्छी हमें गेमिंग देखने को मिल जाती है। देखो यार गाइस, इसको मैं इंस्टॉल तो नहीं कर पाया अपने पीसी में क्योंकि STEAM OS अभी ना पूरे तरीके से स्टेबल नहीं है पीसी के लिए, क्योंकि इसके अंदर अभी कुछ कुछ ड्राइवर ही सपोर्ट होते हैं। तो जिस वजह से गाइस मेरे जो पीसी में ग्राफिक कार्ड था वो सपोर्ट नहीं कर रहा था, जिस वजह से गाइस मैं गेमिंग नहीं कर पाया और इंस्टॉल भी नहीं कर पाया इसको। पर जितनी मैंने रिसर्च करी इंटरनेट में मुझे मालूम पड़ा है कि भाई इतना भी ड्रास्टिक चेंज नहीं आता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊँ तो मान लीजिए जी टी ए फाइव अगर आप STEAM OS में खेल रहे हो या फिर Windows में खेल रहे हो तो जी टी ए 5 आपको Windows में दे देगा 50 एफ पी एस एग्जाम्पल के लिए, तो वहीं STEAM OS में आपको दे देगा 60 एफ पी एस। बस 10 एफ पी एस या 12 एफ पी एस का यहाँ पर डिफरेंस रहता है, कोई ड्रास्टिक डिफरेंस भी नहीं है। तो जो लोग ये बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है, वो यहाँ पर हमें डबल हो जाती है हमारी गेमिंग STEAM OS में, तो वो आपको पागल बना रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा बहुत डिफरेंस पड़ता है क्योंकि STEAM OS को मेनली ऑप्टिमाइज करा गया है गेमिंग के लिए। यहाँ पर कोई भी बैकग्राउंड में अलग प्रोसेसेस नहीं चल रहे होते हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमारे Windows में अगर आप टास्क मैनेजर ओपन करोगे तो कितने ज़्यादा टास्क चल रहे होते हैं, जिस वजह से हमारा जो जी पी यू और सी पी यू होता है वहाँ डेडिकेट नहीं होते हैं। तो जिस वजह से गाइस STEAM OS को क्या करा गया है, कुछ यहाँ पर फालतू प्रोसेस चलते नहीं है, सिर्फ गेमिंग के लिए ही बनाया गया है। तो ये प्रोसेस कम होने के चक्कर में आपको थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये निकाल के दे देता है, पर इतनी भी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलती, थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़रूर है 10-12 एफ पी एस का, पर इतना ज़्यादा भी नहीं है। तो जो लोग इतना 10-12 एफ पी एस गेन के लिए अगर STEAM OS install करना चाह रहे हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है और डाउनलोड भी कैसे करना है। तो गाइस देखो यहाँ पर एक गिटहब की रिपोजिटरी है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब गाइस इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ये अभी सबसे लेटेस्ट वर्जन है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो I S O update 3.2। तो ये वाली लेटेस्ट वर्जन वाली आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। Then guys यहाँ पर आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगी और यहाँ से आप डायरेक्टली इसे डाउनलोड कर सकते हो। इसकी जो साइज़ वो करीब करीब दो जी बी है, तो दो जी बी की I S O file है, तो इतना आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको पता ही है कि आपको रूफूस से एक बूटेबल पेन ड्राइव बना लेनी है और पेन ड्राइव बनाने के बाद अपने पीसी को रिस्टार्ट करके बूट विद यूएसबी करके कर लेना है। उसके बाद गाइस Installation स्क्रीन आपके पीसी में आ जाएगी। अब Installation प्रोसेस मैं नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि मैं इंस्टॉल नहीं कर पाया था, क्योंकि मेरे पीसी का जो ग्राफिक कार्ड है वो सपोर्ट इसमें हो नहीं पा रहा था। पर अगर आपका ग्राफिक कार्ड और आपका सीपीयू सपोर्ट हो रहा है तो आप इंस्टॉल जरूर कर सकते हो। अगर आप Installation चाहते हो कि Installation कैसे करनी है तो गाइस ये eta prime की एक वीडियो है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। इस बंदे ने काफ़ी बढ़िया तरीके से बता रखा है और वो भी स्टेप बाय स्टेप की कैसे इंस्टॉल करना है। तो गाइस ये वाली वीडियो देख लेना अगर आपको इंस्टॉल करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो। बाकी गाइस मैंने आपको इस वीडियो में सब कुछ बता ही दिया है आसान भाषा में और आपको मालूम पड़ गया होगा कि STEAM OS क्या है और सबसे इंपॉर्टेंट क्या ये Windows से अच्छा है या नहीं है। मेरे कंक्लूजन में बात करूँ तो गाइस देखो यार, अगर आप अपने पीसी को ना और भी कामों के लिए यूज़ कर रहे हो तो गाइस मैं बोलूँगा कि Windows पे आप रहिए क्योंकि STEAM OS अभी इतना स्टेबल नहीं है। पर आप सिर्फ गेमिंग ही करना चाहते हो, आपने पीसी इसलिए बनाया या फिर आपने लैपटॉप इसलिए ही बाय करा है कि मुझे सिर्फ गेमिंग ही करनी है, बाकी कुछ और काम करने नहीं है, तो फिर आप STEAM OS को यूज़ कर सकते हो क्योंकि STEAM OS के अंदर सिर्फ गेमिंग ही होती है और दूसरे कुछ काम नहीं होते हैं। तो होपफुली गाइस आपको STEAM OS पूरी तरीके से समझ आ चुका होगा। फिर भी कुछ आपको लगता है कि नहीं यार कुछ भी डाउट रह गए हैं मेरे, तो गाइस आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, कमेंट में आपको मैं सॉल्यूशन देने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद जय भारत।